नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। मैं हूं आपके साथ भारती सिंह।
नमस्कार, मैं हूं आपके संग Pradyumna Sharma. If you are not paying you become a product. इस हिंदी में इसका मतलब आपको समझाते हैं कि अगर आप कोई भी उत्पाद फ्री में खरीद रहे हैं तो आप एक प्रोडक्ट हैं, और ये whatsapp के नए update ने ये चीज़ साबित कर दी है। जी हाँ, whatsapp का एक नया update आ गया है जहां पर अब डिजिटल दादागिरी whatsapp लगातार कर रहा है। ऐसे में whatsapp आपका डाटा अब इस्तेमाल करेगा और वो डाटा facebook, इंस्टाग्राम के साथ शेयर भी किया जाएगा। ऐसे में इसमें लगातार बवाल मचा हुआ है। लोग इस बात का जिक्र भी कर रहे हैं कि whatsapp में फोटोज़, वीडियोस या फिर आपके जो कॉन्टैक्ट्स हैं वो भी शेयर किए जाएंगे। बिल्कुल ये बात कहा जा सकता है। एक बार आपको ये समझाते हैं कि डाटा क्या होता है। डाटा में आपके कॉन्टैक्ट्स, आपकी वीडियोस, आपके फोटोज, ये सब चीज़ शामिल हो जाती है। ऐसे में साफ तौर पर whatsapp पे एक चीज़ जिक्र कर दिया है कि क्या तो आप हमारा नया update लीजिए, स्वीकार कीजिए, अगर आप उसको स्वीकार नहीं करते हैं तो आप whatsapp छोड़ सकते हैं। भारती, जिस तरीके से whatsapp अपनी डिजिटल दादागिरी चला रहा है और साफ तौर पर इस बात का जिक्र कर रहा है कि या तो आप whatsapp हमारा यूज़ कीजिए, हमारी जो भी हमारी पॉलिसी है उसको आप स्वीकार कीजिए, अगर आप उसको स्वीकार नहीं करते हैं तो फिर आप whatsapp छोड़ दीजिए। ये ओवर कॉन्फिडेंस whatsapp का बोला जाए, क्योंकि whatsapp जिस तरीके से India में आया था और करीब करीब करोड़ों में इसके यूजर्स India में हो चुके हैं।
देखिए, ये जो ऐप है whatsapp, ये एक जिस समय ये ऐप इमर्ज होना शुरू हुआ था उसके बाद आज की डेट में अब तक लोग इसके पूरी तरीके से आदी हो गए हैं, लोगों को हैबिट हो गई है whatsapp की।
जी
और एक ये इकलौता ऐसा ऐप है, एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर अलग अलग तरीके के लोग, चाहे वो बिजनेस पर्पस के लिए यूज़ कर रहे हैं, चाहे वो किसी और ऑफिशियल पर्पस के लिए यूज़ कर रहे हैं या पर्सनल चीज़ के लिए यूज़ कर रहे हैं, तो ऐसे में बहुत ज़रूरी हो जाता है कि आप अपना जो डेटा है उसको प्राइवेट रखें, उसमें आपकी जो प्रिवेसी के साथ कोई छेड़छाड़ ना की जाए। लेकिन अब क्योंकि whatsapp ने एक नया update, whatsapp खुद एक नया update लेकर आया है, ऐसे में ये बहुत ही मुश्किल हो जाएगा उन सभी यूजर्स के लिए जो कि whatsapp यूज़ करते हैं, और अब whatsapp को यूज़ करना खतरे से खाली नहीं माना जाएगा।
जी बिल्कुल भारती, जिस तरीके से जब whatsapp India में आ रहा था तो whatsapp ने इस बात का जिक्र किया था कि जितनी भी प्राइवेसी पॉलिसी है उस पर काम किया जाएगा और किसी भी चीज़ को, किसी की भी यूज़र की प्राइवेसी चीज़ या फिर कोई भी ऐसी चीज़ या कॉन्टैक्ट हो, वीडियो हो, फोटो हो, किसी के संग भी शेयर नहीं किया जाएगा। लेकिन जब whatsapp India में चल गया, इतनी तादाद में उसका लोग इस्तेमाल करने लग गए, तो फिर अब whatsapp इस चीज़ से क्यों मुकर रहा है?
बिल्कुल साफ तौर पर एक लंबे समय तक whatsapp को यूज़ करने के बाद whatsapp ने लोगों को इस तरीके से अपनी जद में लिया कि अब लोग जो है वो आदी बन गए हैं और अब उसका वो मिसयूज़ करने के लिए पूरी तरीके से तैयार है।
हम्म हम्म
और यही रीज़न है कि एक नई गाइडलाइंस और नए जो अपडेट्स आए हैं उसके बाद ये साफ तौर पर कहा गया है कि अब आपकी वो पूरी की पूरी प्रिवेसी जो है उसके साथ छेड़छाड़ करेगा। साफ तौर पर कहा गया है कि वो आपका डेटा है, चाहे वो आपके वीडियोज़ हैं, आपकी पिक्चर्स हैं, ये तमाम चीज़ें, चाहे वो चैट, आपकी चैट क्यों ना हो, स्पेसिफिक पर्सनल चैट हो या प्रोफेशनली आपने उसे यूज़ किया हो, चैट की हो, तो वो आपकी सभी सभी चीज़ें जो है whatsapp इस्तेमाल कर सकता है अपने यूज़ के लिए, और जहां पर भी उसको ज़रूरत पड़ेगी वो उन सब चीज़ों को यूज़ कर सकता है।
जी
तो बहुत अहम है कि अब whatsapp के लिए जो लोगों की जिस तरीके से लोग डेडिकेटेड थे, whatsapp को यूज़ करते थे, तो अब जाहिर तौर पर ये सामने आएगा कि किस तरीके से लोग इससे भी अपना जो मनमुटाव जो है वो शुरू कर देंगे।
बिल्कुल, एक बार हम हमारे दर्शकों तक ये जानकारी पहुंचा देते हैं कि facebook एक पेरेंट है whatsapp का। whatsapp कंपनी जो है वो facebook की है। ऐसे में जब facebook के मालिक ने whatsapp को खरीदा गया था तो साफ तौर पर सभी लोगों ने ये बात कही थी कि जो facebook के मालिक हैं उन्होंने ज़्यादा कीमत में whatsapp को खरीदा है, लेकिन उनकी जो दूर की सोच थी वो उस समय कोई भाप नहीं पाया था, लेकिन आज उनकी जो सोच थी वो यहाँ पर लागू कर दी गई है। और ऐसे में whatsapp जो अपना नया update लेकर आया है वो उसमें जिक्र कर रहा है कि आप हमारी पूरी पॉलिसी पढ़िए, ऐसे में आपका जो डाटा है उसका इस्तेमाल हम करेंगे चाहे कुछ हो जाए, लेकिन अगर आप अपना डाटा नहीं देना चाहते हैं हमें तो आप हमारा जो भी हमारा whatsapp है उसको आप छोड़ के जा सकते हैं, किसी अदर सोशल जो नेटवर्किंग साइट है या फिर कोई भी ऐसे ऐप हैं उस पर आप जा सकते हैं। और इसी बीच अगर हम facebook की नेटवर्थ की बात करते हैं तो 10 लाख करोड़ बताया जा रहा है, लेकिन अगर हम भारत के रक्षा बजट 2020 की बात करते हैं तो करीब करीब 3 लाख करोड़ बताया जा रहा है, यानी कि 3 गुना। तो आप सोच सकते हैं कि facebook अपने एडवर्टाइजमेंट से कितना पैसा कमाता है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह भी है कि अगर आप whatsapp पे जो आपको नया update दे रहा है उसमें आप ग्रीन बटन दबा देते हैं, उसको अलाउ कर देते हैं, तो ऐसे में आपकी सारी निजी जानकारी, जितनी भी आपकी निजी जानकारी है वो whatsapp अपने पास ले लेगा। और ऐसे में अगर आप मान के चलिए एज एन एग्जाम्पल, अगर आप अपना स्टेटस लगाते हैं whatsapp पे, जो आमतौर पर पूरी दुनिया लगाती है, अगर आपने ये बोला कि मैं अपनी एक नई गाड़ी खरीदने की सोच रहा हूं, ये एग्जाम्पल के तौर पे लीजिए, तो ऐसे में whatsapp अगर आपने अलाउ कर रखा है उसको तो वो चीज़ कार की कंपनियों के संग शेयर करेगा। ऐसे में आप लोगों को कॉल आने शुरू हो जाएंगे या फिर आपकी एडवर्टाइजमेंट, अगर आप किसी भी साइट पे जाते हैं तो वहां पे आपको एडवर्टाइजमेंट भी दिखाई जाएगी। इसी तरीके से और भी ऐसी काफ़ी सारी चीज़ें हैं। लेकिन अगर हम whatsapp के पक्ष की बात करते हैं तो whatsapp अपना पक्ष बार बार ये रख रहा है कि जिस तरीके से हम नया update लेकर आए हैं तो टेक्नोलॉजी इंडस्ट्री में ऐसा होता है और आमतौर पर होता है, इसमें कोई बवाल मचाने की बात ही नहीं है। लेकिन जिस तरीके से लोग बवाल कर रहे हैं कि हमारी जो प्राइवेसी है वो खत्म हो जाएगी, तो ये बिल्कुल कहा जा सकता है कि प्राइवेसी जरूर खत्म हो जाएगी, लेकिन उसके बाद भी whatsapp इसका जिक्र बार बार कर रहा है। अगर आप whatsapp इस्तेमाल करना चाहते हैं तो जो हमारा नया update है आप उसको स्वीकार कीजिए, लेकिन अगर आप नहीं करना चाहते हैं तो फिर उसको अलविदा कह दीजिए। भारती, जिस तरीके से अब अलविदा प्राइवेसी हो चुकी है तो ऐसे में लगातार बवाल भी मच रहा है।
बिल्कुल बवाल मच रहा है और ये जाहिर है क्योंकि whatsapp ही एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो है वो एकमात्र बचा था अभी तक। अगर हम बाकी प्लेटफॉर्म्स, काफ़ी प्लेटफॉर्म्स की अगर हम बात करें तो चाहे वो facebook है या तमाम अलग और प्लेटफॉर्म्स हैं, वहां पर प्राइवेसी के साथ छेड़छाड़ पहले से ही की जाती है और यही वजह है कि लोग जो है whatsapp के ऊपर रिलाई करते थे।
जी
अब whatsapp में भी ये सब चीज़ें आने लगी हैं, अब उसमें भी एक update आने की वजह से वहाँ पर भी प्राइवेसी को लेकर छेड़छाड़ होगी, तो ऐसे में लोगों का विश्वास जो है वो उससे उठेगा और तमाम दूसरे प्लेटफॉर्म्स जहाँ पर प्राइवेसी है वहां पर जो है स्विच करने के लिए वो सोचेंगे।
जी
साथ ही जैसा आपने बताया एग्जाम्पल के तौर पर, उसी तरीके से मैं ये भी समझाना चाहूंगी कि जैसे हम facebook पर कुछ भी ढूंढते हैं, अगर हम मिंत्रा की बात करें, मिंत्रा एक शॉपिंग ऐप है, अगर हम मिंत्रा पे कोई भी चीज़ अगर हम कुछ बाय करना चाहते हैं या अपनी विश लिस्ट में डालते हैं तो वो तुरंत वो विश लिस्ट जो है वो facebook पे रिफ्लेक्ट करने लगती है, और जब वो रिफ्लेक्ट करती है facebook पे तो तमाम जो लोग हैं वो आपको कांटेक्ट करने शुरू कर देते हैं।
जी बिल्कुल।
तो ये ऐसी चीज़ें जो हैं ये पूरी, इससे साफ तौर पर ये पता चलता है कि आपका कोई भी डेटा, आपकी कोई भी चीज़ आज के डेट में सेफ नहीं है, प्राइवेट कुछ भी नहीं रह गया है।
बिल्कुल, जिस तरीके से आप भी जिक्र कर रहे हैं कि जो प्राइवेसी है या सुरक्षा की बात करते हैं तो वो तो अब बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। ऐसे में एक चीज़ इसके मायने जानना भी बहुत ज़रूरी हो जाता है कि अगर आप उसको अलाउ कर देते हैं whatsapp को तो आपका आईपी एड्रेस, आपके कॉन्टैक्ट, आपके फ़ोटोज़, आपके वीडियोज़, आप क्या इस्तेमाल करते हैं, आप किस प्रवृत्ति के इंसान हैं या आप किस चीज़ पर ज़्यादा पैसे खर्च करते हैं, किस whatsapp ग्रुप में ज़्यादा एक्टिव रहते हैं, किस whatsapp ग्रुप में कम एक्टिव रहते हैं, क्या आप भेजते हैं, किससे आप ज़्यादा बात करते हैं, ये सारी चीज़ आप सोचिए इस बात को, ये सारी चीज़ whatsapp के पास रहेगी।
जी
यानी कि अब आप एक इंसान नहीं है, आप एक ऐसी ज़िंदगी में जी रहे हैं कि आप कुछ भी अपनी ज़िंदगी में करने की सोच भी रहे हैं तो वो whatsapp को पता हो जाएगा, क्योंकि ये update ही इस तरीके का आ गया। ऐसे में एक बात ये भी बताई जाती है या आरोप भी लगाया जाता है कि whatsapp ऐसे कैटेगरी का एक ऐप है जो सबसे ज़्यादा डाटा इस्तेमाल करता है लोगों का। ऐसे में सबसे बड़ी बात तो अब ये हो जाती है कि whatsapp इस बात का जिक्र कर चुका है कि हम अपनी जो पॉलिसी है उसको चेंज नहीं करेंगे, क्योंकि जब ये नया update आया था तो whatsapp ने इसमें एक ऑप्शन दिया था स्किप का, जहां पर आप एग्री भी कर सकते हैं। अगर आपको एग्री नहीं करना नए update से तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। लेकिन अब उसने ये चीज दोहरा दी है कि अब आपको वो चीज एग्री ही करनी पड़ेगी और इसकी लास्ट डेट 8 फरवरी तक रखी गई है। अगर आप whatsapp इस्तेमाल कर रहे हैं, आमतौर पर भारतीय देखा जाता है कि भारत में शायद ही ऐसा कोई शख्स होगा जो whatsapp ना इस्तेमाल करता हो। 8 फरवरी आखिरी तारीख है, अगर आप इसको अलाउ नहीं करते हैं तो 8 फरवरी के बाद आपका whatsapp हमेशा के लिए बंद कर दिया जाएगा।
बिल्कुल, जो एंड्रॉयड यूजर्स हैं या फिर वो एप्पल यूजर्स हैं, जितने भी स्मार्टफोन यूजर्स हैं वो सभी whatsapp आज की डेट में यूज करते हैं और ये एक बेसिक नीड बन गया है प्रद्युम्न, क्योंकि जिस तरीके से लोग आज की डेट में अपने जो मैसेजेस एक्सचेंज करते हैं या फिर कुछ भी, चाहे वो प्रोफेशनली हो चाहे वो तमाम तरीके की चीज़ों को जो है वो एक्सचेंज करते हैं, तो whatsapp उसमें, और अब तो whatsapp में एक नया ऑप्शन आ गया था रिसेंट में जो आया था वो पे करने का भी ऑप्शन आया था, तो तमाम ऐसे ऑप्शन whatsapp पहले दे चुका है कि आपको कहीं जाने की जरूरत ही नहीं है, आप whatsapp पे रहकर तमाम चीजें आप कर सकते हैं, आप कनेक्ट कर सकते हैं दुनिया से, आप पैसे भेज सकते हैं, आप पिक्चर्स भेज सकते हैं, वीडियोस शेयर कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट डिटेल शेयर कर सकते हैं। तो ये तमाम चीजें whatsapp ने पहले तो आपको अच्छे से घेरा, तमाम चीजें आपको दी, तमाम सुविधाएं आपको दी, और उसके बाद अब उन्होंने अपनी ही चीजें जो है वो पलट दी।
जी
अब इस तरीके से पलटी कि आप अगर आप कुछ भी करेंगे तो फिर आप जो है वो सामने पूरी दुनिया के सामने आपकी सारी चीजें हैं, या फिर whatsapp जो है आपकी चीजें यूज करेगा, उसके बाद वो कहाँ यूज करता है कहाँ यूज नहीं करता है वो एक अलग चीज हो जाती है। लेकिन प्रद्युम्न इसमें एक चीज जरूर है कि क्या ये जो डेटा whatsapp पर्सनली लेने की बात कर रहा है, यानी कि अब जो भी डेटा यूज कर पाएगा whatsapp भी, तो क्या वो whatsapp स्पेसिफिकली अपने पास प्राइवेट रखेगा, मतलब उसको कहीं और शेयर करना या नहीं करना, ये भी अपने आप में एक छोटा सा पॉइंट जरूर है।
जी। हम्म।
क्योंकि whatsapp अगर आपकी चीजें, आपका डेटा जो है वो अपने पास रखता है, तो क्या वो डेटा कितने टाइम के लिए अपने पास सेव करेगा और फिर वो क्या उस डेटा का आगे किस तरीके से इस्तेमाल होगा या नहीं होगा, क्योंकि facebook जैसे ऐप्स जो हैं वो यूज करते हैं और यूज करते हैं, ये साफ तौर पर दिखता है कि आपको कॉल्स आने लगती हैं, तमाम सोशल साइट्स और तमाम शॉपिंग जो साइट्स हैं वहां से आपको तमाम चीजें दिखने लगती हैं, रिफ्लेक्ट होने लगती हैं।
हम्म। जी।
तो ये अब अहम बात हो जाएगी 8 फरवरी के बाद देखने के लिए, क्योंकि 8 फरवरी तक मुझे लगता है कि लोग थोड़ा रुकेंगे, थोड़ा सोचेंगे, समझने की कोशिश करेंगे और उसके बाद जब नहीं बीतेगी तब जाके कहीं हाँ करेंगे।
हम्म। हम्म।
और अगर इसमें साफ तौर पर एक चीज और है कि अब जो लोग बहुत सतर्क हैं, बहुत सोशल मीडिया और तमाम प्लेटफॉर्म्स को यूज करते हैं, वो कोशिश करेंगे कि वो whatsapp से हटकर उन ऐप्स की तरफ जाएं, उन प्लेटफॉर्म्स की तरफ जाएं जहां पर एटलीस्ट आपकी प्राइवेसी जो है वो कहीं पर भी इफेक्ट नहीं हो रही है।
जी। हम्म। देखिए ऐसा है, whatsapp की अगर हम बात करते हैं जहां पर आप अभी पेमेंट का जिक्र कर रहे थे तो whatsapp payment भी शामिल है। ऐसे में अगर आप अलाउ कर देते हैं whatsapp को, तो whatsapp अब आपकी बैंक की सारी जानकारी भी उपलब्ध करा सकेगा, अपने पास रख सकेगा कि आपके अकाउंट में कितना बैलेंस है, आप कहाँ ट्रांजैक्शन करते हैं, किसको करते हैं, किस तरीके से किया जाता है, आप क्या ज़्यादा खरीदने की किस दुकान पर जाते हैं, तो उसके आपके जो ऐड आते हैं वो whatsapp आपको प्रोवाइड कराएगा।
बिल्कुल
लेकिन सबसे बड़ी बात यह भी है कि जो प्राइवेसी है वो बिल्कुल जीरो हो चुकी है, साफ तौर पर यह देखने को मिल गया है। लेकिन अब यह समय बताएगा कि 8 तारीख तक कितने यूजर्स whatsapp को छोड़ के जाते हैं।
बिल्कुल प्रद्युम्न, और ये पूरा का पूरा सिलसिला जो है अब लोगों का इस पर विरोध जताना, ट्रेंड होना इस पूरी खबर का, ये लाजमी है और जाहिर तौर पर सभी लोग जो है इस चीज़ को लेकर सतर्क हैं और बात कर रहे हैं। आज की डेट में चीज़ें ट्रेंड कर रही हैं, पिछले 3-4 दिन से जो है वो ट्विटर पर भी अगर हम देखें तो whatsapp ट्रेंड कर रहा है। रीज़न बीइंग कि जिस तरीके से प्राइवेसी इफेक्ट होगी तो अब बहुत अहम हो जाएगा 8 फरवरी तक और 8 फरवरी के बाद ये देखना कि क्या कुछ चेंजेस जो हैं वो देखने को मिलते हैं और whatsapp के साथ कितने लोग जुड़े रहते हैं और कितने लोग whatsapp के प्लेटफॉर्म को छोड़कर किसी और प्लेटफॉर्म को स्विच करते हैं।
जी।
तो फिलहाल इस पूरी बातचीत में इतना ही। जुड़े रहिए आप Newz World India के साथ। अगर आपको हमारी ये बातचीत पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।